हेलो stockia, मैं हूं मोहित पाठक और आपका स्वागत करता हूं आप ही के YouTube channel stockia just date units पर। ये जस्ट मोबाइल में रिकॉर्ड कर रहा हूं वीडियो ताकि मैं अपडेट कर सकूं। मैं दो दिन से वीडियो नहीं बना पा रहा हूं, बना ही नहीं रहा हूं एक्चुअली, मैं दूसरे कामों में व्यस्त हूं। तो देखिए मार्केट ओवरऑल नीचे ही रहा शुरू शुरू में, और मैंने यहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल पे मैसेज भी किया था सुबह सुबह। जब मैं चैनल नहीं, जब मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ तो डेली मैं अपडेट कर ही देता हूँ। यहाँ पे स्टार्टिंग में ही निफ्टी मुझे पॉजिटिव लग रही है, नीचे जाए तब कॉल ऑप्शन बाई करना, और वो भी in the money option buy करना। क्या करना? इन द मनी, दूसरा नहीं करना है। ओके, एटीएम पे भी नहीं जाना है, सीधे सीधे in the money. In the money क्या होती है, जो नए हैं वो मैं बता देता हूँ। देखिए आप निफ्टी पे आ जाइए, निफ्टी का ऑप्शन चैन ओपन कर लीजिए। ये स्ट्राइक प्राइस है अभी, यानी जो करंट मार्केट प्राइस है उसके नज़दीक वाली, उसको स्ट्राइक प्राइस बोलते हैं। तो ये एटीएम है, क्या है ये? एटीएम है। कॉल ऑप्शन के लिए उसके नीचे वाली इन द मनी होगी, और कॉल ऑप्शन के लिए उसके ऊपर वाली यानी ग्यारह दो सौ, ग्यारह दो सौ पचास, ग्यारह तीन सौ ओटीएम होगी, और ये आईटीएम है। समझ रहे ना? पुट ऑप्शन ठीक इसका उल्टा होगा, यहाँ पे ये एट द मनी होगा, ये इन द मनी होगा पुट ऑप्शन के लिए, और ये ओटीएम होगा। चलो अभी खत्म पुट ऑप्शन के लिए। अब देखो मार्केट आज शुरू शुरू में ही मैंने बोला था, शुरू शुरू में ही मतलब मैंने मैसेज किया कि आज मुझे पॉजिटिव लग रहा है। पॉजिटिव लगने के पीछे का जो रीजन है, और मैं हार्श रियलिटी बताना चाहता हूँ, जस्ट ये बहुत ही बड़ा टाइप टॉपिक नहीं है, छोटा सा है, बट ये ऐसा स्ट्रांग पॉइंट है जो ज़्यादा लोग नहीं जानते और ज़्यादा लोग उस पर बिलीव नहीं करते, क्योंकि उनकी गट्स फीलिंग मानने से उनको इनकार कर देती है। देखिए जब भी मार्केट, यहाँ पे मैं चार्ट ओपन कर लूँ, जब भी मार्केट एक हाई रेंज पर होती है, ओके, कहीं ना कहीं से नेगेटिव न्यूज जरूर आ जाएगी। ये एक, चाहे आप इसको प्लान समझो, चाहे गेम समझो, कुछ भी समझो, और मैं इसे मानता हूं, मैं इसमें बिलीव भी करता हूं और मैं इसका बेनिफिट उठाता हूं और कुछ नहीं करता। मैं इसके अगेंस्ट में नहीं जाता, मार्केट अगेंस्ट में जाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं इसका बेनिफिट उठाता हूं बस। और जब भी मार्केट एक अच्छे लेवल पे होगा तो कहीं ना कहीं से पॉजिटिव न्यूज निकल के आएगी। जैसे आज निकल के आया कि आरबीआई और जो हमारा नीति आयोग है वो मीटिंग करने वाले हैं कुछ स्टिमुलस पैकेज के लिए, स्टिमुलस मतलब राहत पैकेज के लिए। हो सकता है जो भी आरबीआई हमारी कुछ, देखो गवर्नमेंट के ऊपर काफी प्रेशर है, वो उनको संभालना है सब कुछ, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग है, और हमें उनके लिए इस बात के लिए उनकी तारीफ ही करनी चाहिए जो भी आरबीआई या फिर जो भी गवर्नमेंट कर रही है, सपोर्ट दे रही है। तो ये एक क्या कहते हैं अपना बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो सही है। अब देखिए तो कहीं ना कहीं से पॉजिटिव न्यूज जरूर आ जाएगी, समझ लो ना, कहीं ना कहीं से। जब देखो आप लोग क्या समझते हो, अगर मैं इसका मंथली चार्ट ओपन कर देता हूँ, चलो सॉरी डेली चार्ट ओपन करता हूँ। एक जो मैं ये बताने जा रहा हूँ ना, आप हमेशा याद रखना इस चीज को। मोबाइल पे ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि पीसी में मैं नहीं कर पा रहा हूँ, उसकी उसमें टाइम लगेगा। ये वाला एक सेकंड में मैं दो सेकंड दो मिनट में अपलोड भी कर दूंगा, आधे घंटे आधे घंटे में अपलोड भी हो जाएगा। देखो आप क्या समझते हो कि जो बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं डीआईआईज और एफआईआईज और या फिर जो भी इंडिया के बड़े फर्म हैं, वो लोग कब इन्वेस्ट करते हैं? वो लोग यहाँ इन्वेस्ट करते हैं, समझ रहे हो ना? वो लोग यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, वो लोग कहाँ इन्वेस्ट करेंगे? यहाँ पे, ये लेवल पे इन्वेस्ट करेंगे, ओके। और आप लोग सोचते होंगे ना कि यार मार्केट टूटता है तो टूटता ही चला जाता है, क्यों टूटता ही चला जाता है? इसके पीछे का रीजन मैं बताता हूँ। इसके पीछे का जो रीजन है ना, ये, ये बात गांठ बाँध के नोट कर लो, ये कोई तुम्हें नहीं बताएगा। ये बात गांठ बाँध के नोट कर लो, आज ये अपने माइंड में घुसा लो, अंदर फिट कर दो। बड़े institutional investors, F I Is, D I Is जो भी हैं, mutual fund house, L I C, बड़े इंडिया के राकेश झुनझुनवाला जो भी हो, वो सब यहाँ पे बाई करते हैं, ओके। और जब भी मार्केट ऊपर जाता है और जब भी कुछ भी थोड़ा सा उल्टा पुल्टा, मैंने कहा ना न्यूज आएगी, उल्टा पुल्टा जब भी होगा ना, जब भी मार्केट एक अच्छे लेवल पे होगा तब एक कहीं ना कहीं से न्यूज निकल के आ जाएगी, नेगेटिव न्यूज, ओके। और तब क्या करेंगे, दबा करके माल वो सेल करेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने यहाँ तक प्रॉफिट बुक किया है, देख रहे हो ना, ये रेंज से प्रॉफिट बुक किया है, तो तुरंत वो माल अपना खाली कर देंगे ताकि उनके पास कैश आ जाए, ओके, उनके पास कैश पैसा आ जाए, और फिर जब आगे कहीं अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो वो एंटर करेंगे। यही मार्केट की रूल होता है और यही आपको फॉलो करना चाहिए। दबा करके बाई करो नीचे से, जब भी कुछ उल्टा पुल्टा समझ में आए तुरंत छुट्टा हो जाओ, तुरंत सेल करके बाहर आ जाओ, कैश अपने पास रखो, जब भी मिले अपॉर्चुनिटी तब इन्वेस्ट करो वापस। मैं भी ऐसा ही करता हूँ। तो ये हार्श रियलिटी है, मतलब इसको यूँ कह सकते हो कि बिटर ट्रूथ है मार्केट का, ये समझना चाहिए आपको, ओके। तो वो लोग यहाँ से बाइंग करेंगे और जब भी कुछ भी जरा सा भी उल्टा सीधा आएगा ना तो वो तुरंत दबा करके सेलिंग कर देंगे, फिर वरना नॉर्मल होगा तो वो नॉर्मल बैठे रहेंगे, जब जाने तो ऊपर जा रहा है तो वो तो बैठे हुए हैं, वो तो यहाँ से बैठे हुए हैं, ओके, ये चीज है। तो यही होता है, जब भी मार्केट टूटता है तो टूटता ही चला जाता है। और मैंने दूसरी चीज बताई, जब भी कुछ एक अच्छे लेवल पे आएगा ना, एक अच्छे रेंज पे आएगा ना, तब न जाने कहाँ से पुट, पुट बोल रहा हूँ, गुड न्यूज आ जाएगी, तब हमेशा गुड न्यूज आ जाएगी, और जब मार्केट ऊपर होगा तब हमेशा बैड न्यूज आ जाएगी। अब देखो ये अब इसको क्रिएट किया जाता है या फिर नहीं किया जाता ये मैं कह नहीं सकता, क्योंकि ये दूसरा पहलू हो जाता है इसका। पूरे वर्ल्ड के मार्केट भी इसी तरीके से चलते हैं और पूरे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो हैं वो भी इसी तरीके से चलते हैं, F I S, D I S जो भी हैं, बड़े बड़े Merrill Lynch, Goldman Sachs, India के एल आई सी जो भी है, ऑलमोस्ट वो सब यही फॉलो करते हैं, ओके। कहीं ना कहीं से न्यूज क्रिएट हो जाएगी बैड न्यूज, कहीं ना कहीं से रेंज आ जाएगा तो पॉजिटिव न्यूज। और आप देख रहे हो ना, यहाँ पे पॉजिटिव न्यूज क्रिएट की गई, यहाँ पे पॉजिटिव न्यूज क्रिएट की गई, वो बैठे हैं माल उठा के बैठे हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे नेगेटिव न्यूज क्रिएट की गई और दबा करके सेलिंग चालू हो गई, या क्रिएट की गई या फिर आई, चलो हम उसको बोलते हैं कि हो सकता है आई। तो ये एक तरीके से हार्श रियलिटी है। क्यों? क्योंकि वो लोग नीचे बैठे होते हैं, पैसा लेने से पैसा लगा कर बैठे होते हैं, ऊपर तुरंत सेल कर देते हैं और पैसा अपने पास कैश कर लेते हैं, ताकि जब भी अपॉर्चुनिटी दिखाई दे वो वापस एंट्री कर ले। और आपको भी यही करना चाहिए, बैठे नहीं रहना चाहिए। इसी को बोलते हैं प्रॉफिट बुकिंग टाइम से या फिर स्टॉप लॉस, ओके। बस यही है। अब दूसरा, हाँ निफ्टी का मैं थोड़ा बता दूं, हाँ तो आज लगभग निफ्टी ओपन हुई ग्यारह दो सौ अट्ठावन पे और लो गई ग्यारह हजार इक्कीस चौबीस पे, चौबीस चालीस समझ लो, ये लो गई। और वापस वहां से अगर देखें तो लो टू हाई हंड्रेड रुपीज का गेन पकड़ लो ना, हंड्रेड रुपीज का गेन ऑलमोस्ट मिला है। तो ये न्यूज निकल के आई, इसी वजह से मार्केट थोड़ा सा ऊपर आया। अब कल हो सकता है पॉजिटिव भी रहे, कल मोस्ट ऑफ द पॉजिटिव रहे क्योंकि ये एक्सपायरी मंथ है। ओके, ज्यादातर ऊपर से यहाँ से ये लोगों ने शॉर्ट किया होगा तो यहाँ से भी शॉर्ट किया होगा, तो ये लोग एक्सपायरी में प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, ओके, रोल ओवर करेंगे, जो भी करेंगे, बट ओवरऑल पॉजिटिव सेंटिमेंट कल रह सकता है। बट देखते हैं क्या होता है, कैसी न्यूज निकल के आती है। मीटिंग अगर चालू होगी तो उसका इंपैक्ट क्या हो सकता है, वो भी चीजें है। सो अभी के लिए यही है, यही है कि देखो मार्केट की हार्श रियलिटी है, वो लोग हमेशा नीचे बैठते हैं, जब भी कुछ उल्टा पुल्टा आता है तो तुरंत सेलिंग करते हैं, और यही वजह होती है कि शार्प सेलिंग आती है और हैवी सेलिंग दिखाई देती है आपको, लगता है कि यार मार्केट रुक, रुकेगा नहीं, नहीं रुकेगा क्योंकि वो पैसा अपना कैश करना चाहते हैं, वो तुरंत पोजीशन निकाल लेते हैं और कैश करते हैं अपने पास पैसा, ताकि जब उनको अपॉर्चुनिटी मिले तब वो एंट्री ले लें। Okay, so thank you, wish you all the best.